हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक नए वीडियो में फिर से स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एक जैसे कि एक पसेरी बराबर कितना होता है, कितना किलो होता है, उसके बाद एक किलो बराबर कितना ग्राम। इसके बाद हम इससे रिलेटेड एक प्रश्न करेंगे जो यहाँ पर मैंने लिखा है कि मान लीजिए एक पसेरी चीनी का दाम क्या है, दो सौ रुपया है, तो एक किलो का दाम कितना होगा, हम कैसे निकालेंगे। तो ऐसे सवाल को हल करने के लिए मेरे साथ वीडियो में बने रहे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला सवाल क्या है कि एक पसेरी का दाम यानी कि एक पसेरी बराबर कितना किलो होता है। तो मैं बता दूं आपको कि एक पसेरी बराबर क्या होता है, पाँच किलो होता है। कितना, पाँच किलोग्राम होता है। समझ के, एक पसेरी बराबर पाँच किलो होता है। अब एक किलो बराबर कितना होता है, कितना ग्राम, एक हज़ार ग्राम होता है। ये देखो हमारा ये यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया। अब सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ बोल रहा है कि एक पसेरी चीनी का दाम दो सौ रुपया है, तो एक किलो का दाम कितना होगा। एक पसेरी यानी कि कितना, पाँच किलो, यहाँ लिख देते हैं एक पसेरी या पाँच किलो, मतलब वही हुआ, का दाम कितना है, दो सौ रुपया है। ठीक है, इसका दाम दो सौ रुपया है। तो हमें एक किलो का दाम निकालना है। तो एक किलो का दाम निकालने के करने क्या करना पड़ेगा, लिखेंगे एक किलो का दाम बराबर, ये जो ये देखो एक किलो जो दाम है इसमें क्या करेंगे, पाँच किलो का दाम है तो लिखे यहाँ पर लिखेंगे एक पसेरी का का दाम बटे में एक पसेरी में कितना, एक पसेरी में किलो का, एक पसेरी का दाम बटे में एक पसेरी का वजन, ठीक है, वो लिखना है, यानी कितना किलो होता है वो लिखना है। तो एक किलो का दाम निकल कर आ जाएगा। तो एक पसेरी का दाम कितना है, दो सौ रुपया है, बटा में एक पसेरी बराबर कितना होता है, पाँच किलो, यहाँ पर लिखेंगे पाँच किलो, तो हमारा एक किलो का दाम निकल कर आ जाएगा। इसको हल कर देना है, पाँच चौका बीस, चालीस, तो कितना होगा, एक किलो का दाम कितना हो गया, चालीस रुपया। तो देखो एक किलो का दाम निकल कर आ गया हमारा चालीस रुपया। तो देखो इस तरीके से निकालना हमेशा ये बात को याद रखिए कि अगर हमें अगर जैसे पाँच किलो या दस किलो कोई चीज़ दिया है, पाँच किलो का दाम दे दिया है, ठीक है, जैसे यही था पाँच किलो का दाम दो सौ रुपया था, तो हमें अगर एक किलो का दाम निकालना है तो क्या करेंगे, सिंपल से पाँच सौ में पाँच यानी कि जो दाम है उसमें किलो का भाग दे देंगे तो एक किलो का दाम निकल कर आ जाएगा। ऐसे निकालते हैं, समझ गए। यहाँ पे कितना भी, यहाँ पसेरी जगह दस किलो दे सकता है, दस किलो चीनी के दाम कितना है, चार सौ रुपया है। तो बताइए कि एक किलो का दाम कितना हो गया, या फिर दो किलो या पाँच किलो का दाम कितना होगा। तो क्या करेंगे, जो दाम दिया है उसमें वजन यानी जितना किलो होता है, दस किलो दिया है तो दस किलो में चार सौ में दस का भाग दे देंगे तो एक किलो का निकल कर आ जाएगा। अब अगर पाँच किलो निकालना है तो उस एक किलो में पाँच का गुणा कर देंगे, पाँच किलो का दाम निकल कर आ जाएगा। ऐसे निकालते हैं, ठीक है। पसेरी वाला जब दिया हो तो अब किलो में निकालना हो तो।
अगर अगर ग्राम में दे दे कि बोल दे इसी में कि एक पसेरी का दाम दो सौ रुपया है तो तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा, कैसे निकालेंगे? देखो इसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हमने देखो एक किलो का दाम निकाला था, एक किलो का दाम हमने निकाला अभी चालीस रुपया, ठीक है। तो हमें तीन सौ ग्राम का बोल रहा है तो एक किलो में कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। यहाँ पर लिखेंगे चालीस, ठीक है। अब यहाँ सौ ग्राम दाम निकालेंगे तो तीन सौ ग्राम का आसानी से निकल जाएगा। क्या करेंगे, एक जीरो घटेगा, यहाँ पर सौ ग्राम बचा है, यहाँ पर यहाँ पर एक जीरो घटी तो यहाँ पर एक दशमलव लग जाएगी, ठीक है। पीछे से एक अंक बाद दशमलव, यहाँ से एक जीरो घटा यानी एक, एक अंक घटा तो यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव लग गया, तो यानी कि सौ ग्राम का दाम कितना हो गया, चार रुपया। अब तीन सौ ग्राम का बोल रहा है तो क्या लिखेंगे, तीन सौ ग्राम का दाम बराबर चार में तीन का गुणा कर देंगे, क्योंकि तीन है तीन बार होगा, कितना चाहते हैं बारह, यानी तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा, बारह रुपया हो गया। अगर यहाँ पर पाँच सौ ग्राम का बोलता तो क्या करते हैं, चार गुणे पाँच। अगर बोलता कि नौ सौ ग्राम का दाम, अगर नौ सौ ग्राम का दाम बोलता तो क्या करते हैं, चार गुणे नौ करते, ऐसे निकालते हैं अगर ग्राम में दिया हो तो इस तरीके से निकाला जाता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर ले। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।